हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel R K Sagar unique study में। तो बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे class 11th chapter 8, जिसका नाम है redox abhikriya. उसका ये वीडियो होगा पांचवा। ओके, इससे पहले की चार वीडियो मैं पहले अपलोड कर चुका हूँ और इसमें हम आज जानेंगे कि kshariy madhyam में ion electron vidhi के द्वारा samikaran santulit कैसे करते हैं। ओके, तो देखिए ये एक समीकरण दी हुई है, इसी प्रकार की समीकरण आपके एग्जाम में आएगी। तो आपसे कहेगा कि निम्नलिखित समीकरण को kshariy madhyam के द्वारा या फिर ये कहेगा कि ion electron vidhi के द्वारा samikaran santulit कीजिए। ओके, बाकी आपको खुद पहचानना पड़ेगा कि amliy madhyam की समीकरण है या kshariy madhyam की। अगर किसी समीकरण में ओ एच आयन है तो वो kshariy madhyam की होगी, और अगर किसी समीकरण में एच आयन है तो वो amliy madhyam की होगी। तो amliy madhyam की मैं पहले ही जो समीकरण है संतुलित करना आप कैसे करेंगे उसकी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ डिटेल में, जो कि पूरी 50 मिनट की वीडियो है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा उसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि जो समीकरण है इसे हम संतुलित कैसे करेंगे। ओके, तो आप क्या करेंगे, सब में सबसे पहले आप लिखेंगे प्रथम अर्ध समीकरण, और प्रथम अर्ध समीकरण के रूप में आप किस किस को नीचे उतारेंगे, तो पहले आप इसको लिखेंगे सी एल टू को और फिर लिखेंगे सी एल को। ओके, तो हमने लिख लिया C L two, C L two के बाद में जो तीर का निशान है इसको हम कहेंगे इक्वल टू, है ना, और उसके बाद में हमने लिख दिया सी एल, और सी एल पे क्या है, ऋणायन है, उसको हमने लगा दिया है। अब हम सबसे पहले जो सी एल है इसके परमाणु संतुलित करेंगे, तो हम लिख लेंगे सी एल के परमाणु संतुलित करने पर। ओके, तो आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर सी एल के जो परमाणु हैं वो कितने हैं, वो दो हैं, लेकिन यहाँ पर सी एल का एक है। ओके, तो हम सी एल के परमाणु संतुलित कर लेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा C L two equal to two C L ऋणायन। तो इधर हम दो लिख देंगे, यहाँ पर आपको कुछ नहीं लिखना, इधर लिखना, कभी आप इधर लिख दें, अगर आप इधर लिखेंगे तो गलत हो जाएगा। जब भी हमें कोई परमाणु संतुलित करना होगा तो हम जो संख्या लिखेंगे वो इधर लिखेंगे, ना कि इधर लिखेंगे। ओके, समझ आया। अब हमारे जो परमाणु वो तो संतुलित हो गए, लेकिन अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि इधर एक भी आवेश नहीं है, ना धनावेश है ना ऋणावेश है, लेकिन इधर आवेश है। कैसा आवेश है, ऋणावेश है। ओके, तो हमें इस ऋणावेश को, या आप ये कहें कि इस आवेश को संतुलित करने के लिए हम क्या करेंगे, हम जो है दो इलेक्ट्रॉन जो है जोड़ देंगे दूसरी तरफ। ओके, क्योंकि इस पर कैसा आवेश है, ऋणावेश है, और इलेक्ट्रॉन पर भी कैसा आवेश होता है, ऋणावेश। तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे नीचे आवेश संतुलित करने पर, तो C L two plus two electron equal to two C L ऋणायन, क्योंकि इधर कितने इलेक्ट्रॉन हैं, ये दो है ना, सॉरी इलेक्ट्रॉन कितना आवेश है इधर, दो आवेश है, कैसा है, ऋणावेश, और इलेक्ट्रॉन पर भी कैसा है, ऋणावेश। तो अब आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर जो है जो दो इलेक्ट्रॉन हमने इसमें जोड़ दिए हैं, जिस पर कैसा आवेश है, ऋणावेश, और इधर भी ऋणावेश है। ओके, तो अब ये हमारे आवेश संतुलित हो चुके हैं, इसको हम कहेंगे प्रथम अर्ध समीकरण, जो कि हमारी संतुलित हो चुकी है। ओके, तो बच्चों आप अब यहाँ तक पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं द्वितीय अर्ध समीकरण भी आपको बताऊंगा आप कैसे संतुलित करेंगे। स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। तो बच्चों देखिए, अब हमें उतारनी है दूसरी अर्ध समीकरण। हमें अब संतुलित कौन सी करनी है, द्वितीय अर्ध समीकरण। तो द्वितीय अर्ध samikaran santulit karna के लिए हमें फिर से ये वाला सी एल टू यहाँ पर लेना पड़ेगा, ओके। और अब की बार ये वाला पार्ट लेना पड़ेगा। अभी तो हमने ये और ये लिया था, अब की बार हम लेंगे सी एल टू और सी एल ओ थ्री ऋणायन, ओके, ये वाला, ठीक है। तो द्वितीय समीकरण के रूप में हम इसको लिख लेते हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर हमने लिखा है अब द्वितीय अर्ध समीकरण, तो C L two equal to C L O three ऋणायन। अभी मैंने आपको बताया था द्वितीय समीकरण के रूप में हम इसे लिखेंगे। तो आपको जब आप kshariy madhyam की समीकरण संतुलित कर रहे हैं, इस प्रकार क्वेश्चन आए, तो आपको जो सी एल है वो दो बार लेना है, पहले में भी और दूसरी बार में भी, द्वितीय समीकरण में भी और प्रथम अर्ध समीकरण में भी। अब सबसे पहले आप वही काम करेंगे जो हमने पहले किया था, सी एल के परमाणु संतुलित करेंगे। तो हमने लिख दिया सी एल के परमाणु संतुलित करने पर, शॉर्ट में लिख दिया परमाणु संतुलित करने पर, ओके। तो ये हो गया सी एल टू, है ना। तो यहाँ पर सी एल का एक है, तो इधर भी हम क्या कर लेंगे, अब दो लिख देंगे पहले की तरह, बिल्कुल same to same two C L O three ऋणायन, क्लियर। अब हम क्या करेंगे, अब बच्चों को ये समझ में नहीं आता कि अब हमें यहाँ से क्या करना है, किधर जो है अब हमें जो जल के अणु है वो जोड़ने हैं, ओके। तो आप देख रहे हैं कि जो क्वेश्चन है हमारा, इस क्वेश्चन में जो जल के अणु है वो इधर हैं, तो हमें भी इधर ही जोड़ने हैं। बाकी आप याद रखना कि अगर क्वेश्चन में जल के अणु नहीं दिखाए हुए हैं, है ना, तो आप देख लेना कि जिस तरफ ऑक्सीजन के परमाणु हों, क्या क्या कह रहा हूँ मैं, सुनना, जिधर ऑक्सीजन के परमाणु हो आपको उधर ही क्या जोड़ना है, जल के जो अणु है वो जोड़ने हैं, ओके। तो अब आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर है हमारा टू सी एल ओ थ्री, है ना। तो ऑक्सीजन के कुल कितने परमाणु हैं, तो दो तिया छः, इसकी हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो कितना ऑक्सीजन का, दो तिया छः, है ना। तो हम क्या करेंगे, जितने ऑक्सीजन के परमाणु हैं उतने इधर जोड़ देंगे जल के अणु। तो हमने कितना लिख दिया, सिक्स एच टू ओ। बस यही बात आपको समझनी है और कुछ नहीं करना है। एक बार फिर से समझिए इसको, जितने इधर ऑक्सीजन के अणु हैं, है ना, उसकी इसमें गुणा कर देंगे, दो तिया छः, तो कितने हो गए अब, छः हो गए ऑक्सीजन के अणु, है ना। तो अब आप क्या करेंगे, इसमें जितने ऑक्सीजन के अणु हैं उतने ही इसमें क्या जोड़ देंगे, जल के अणु जोड़ देंगे। तो हमने जोड़ दिया छः एच टू ओ यानी सिक्स एच टू ओ, ओके। अब क्या हुआ, अब आप देख रहे हैं कि इधर जो हाइड्रोजन है छः दूनी बारह, हाइड्रोजन के कितने परमाणु हैं बारह, इसकी इसमें गुणा होगी, मल्टीप्लाई होगी, छः दूनी बारह। और ऑक्सीजन के भी कितने हैं, छः हैं ऑक्सीजन के, आप देख रहे हैं छः तो ये और दो तिया छः, छः ये कितने हो गए बारह। अब आपको पता है बारह तो हमारे पास में है ऑक्सीजन के और बारह किसके हैं, हाइड्रोजन के। अब हम क्या कर लेंगे, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के परमाणु संतुलित कर लेंगे, है ना। तो यहाँ पर हमने लिख दिया ऑक्सीजन व हाइड्रोजन के परमाणु संतुलित करने पर। बाकी आपको पता है कि क्वेश्चन में ओ एच इधर था तो इधर ही आपको जोड़ने हैं। बाकी आप देख भी सकते हैं, मैं भी आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये रहा ओ एच, है ना। तो इधर ही हमें क्या जोड़ने हैं, ओ एच के परमाणु जोड़ने हैं।
तो यहाँ पर हमने जोड़ दिए हैं सी एल टू प्लस बारह ओ एच ऋणायन, है ना, equal to two C L O three ऋणायन plus six H two, उसको हमने ऐसे कैसे रखा है। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर तो है बारह ऋणायन, अर्थात इधर जो आवेश है वो कितना है चार्ज, वो बारह है, इधर कितना है, सिर्फ दो है, है ना। तो आप कितने जोड़ें कि बारह हो जाए, तो आपको दो में अगर दस जोड़ देते हैं इधर तो बारह हो जाएंगे, नहीं हो जाएंगे। तो अब आप लिखेंगे आवेश संतुलित करने पर, ओके। आप पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि आप आवेश कैसे जोड़ेंगे। स्क्रीनशॉट लीजिए। तो ये देखिए बच्चों, हमने क्या किया, इधर हमने जोड़ दिया है अब सी एल टू प्लस बारह ओ एच ऋणायन equal to two C L O three ऋणायन plus six H two plus दस इलेक्ट्रॉन। अब आप देख रहे हैं दस और दो बारह, इधर भी कितना आवेश है, बारह ही है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर आपको पता है ऋणावेश होता है ना। तो इधर बारह है ऋणावेश और इधर भी कितना हो जाएगा, दो तो ये है और दस ये इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश है, तो बारह हो गया इस प्रकार से। तो हमारा आवेश भी संतुलित है, है ना। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें जो समीकरण एक है, आपको पता है समीकरण एक में कितने इलेक्ट्रॉन थे, दो इलेक्ट्रॉन थे, लेकिन जो हमारी समीकरण दो जो बनी है इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, दस। तो हमें क्या करना है, जो इलेक्ट्रॉन है इनको काटना है, और इन्हें काटने के लिए समान क-, इन्हें काटने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इलेक्ट्रॉन समान करने पड़ेंगे। समीकरण एक में तो है कितने इलेक्ट्रॉन, दो, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, और इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, दस। तो याद रखना समीकरण दो में दस इलेक्ट्रॉन है और समीकरण एक में कितने अभी दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ पर आप देखिए कि जो हमारा प्रथम अर्ध समीकरण है, हमारी प्रथम अर्ध समीकरण है, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, ओनली टू इलेक्ट्रॉन है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन संतुलित करना पड़ेगा। समीकरण दो में दस थे, तो अगर हम इसे पाँच से गुना कर दें पूरी समीकरण को, तो यहाँ पर दस इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, है ना। यहाँ पर फाइव सी एल टू हो जाएगा, यहाँ पर पाँच दूनी दस सी एल हो जाएगा। तो जितने इलेक्ट्रॉन होंगे हमें क्या करनी पड़ेगी, पूरी इस समीकरण में गुना करनी पड़ेगी, है ना। क्या करनी पड़ेगी, पूरी इस समीकरण में गुना करनी पड़ेगी, तभी जो हमारे इलेक्ट्रॉन है वो संतुलित होंगे। ऐसा नहीं है कि आप जो है केवल यहाँ यहाँ इलेक्ट्रॉन को संतुलित कर दो और यहाँ पर ना करें, क्योंकि अगर आप यहाँ पर गुना नहीं करेंगे तो हमारी जो समीकरण है वो संतुलित हो, नहीं हो पाएगी सारी की सारी। ओके, तो आप याद रखना हमें पाँच से गुना करनी है, इसमें भी होगी पाँच दूनी दस, तो इसमें भी होगी, इसमें भी होगी। ओके, तो इस प्रकार से हमारे इलेक्ट्रॉन संतुलित हो जाएंगे। तो हम लिखेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं समीकरण एक को पाँच से गुना करके जोड़ने पर, तो समीकरण एक हमारी थी, आपको पता है सी एल टू था और दो इलेक्ट्रॉन थे और दो सी एल थे, तो हमने पाँच से गुना किया तो हो गया फाइव सी एल टू, केवल एक सी एल टू था, है ना, प्लस पाँच दूनी दस इलेक्ट्रॉन हो गया, वहाँ पर केवल कितने इलेक्ट्रॉन थे, दो इलेक्ट्रॉन, इक्वल टू आपको पता है यहाँ पर दो सी एल थे, तो पाँच की आपने दो, दो में गुना किया तो कितना हो गया, पाँच दूनी दस सी एल ऋणायन, है ना, जो प्रथम समीकरण थी उसमें तो हम गुना कर रहे हैं। और जो अब आपकी द्वितीय समीकरण है ये वाली, आप इसको ऐसा कहिए ऐसे ही उतार दें, क्योंकि हमारे यहाँ पर दस इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी पहले ही मौजूद हैं। ओके, अब आपने समीकरण को लिख दिया है, अब आप क्या करें, ये भी इलेक्ट्रॉन समान है, ये भी है ना, ये तीर के इधर है, ये तीर के इधर है, तो अब ये क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे। अगर एक ही दिशा में हो, मतलब तीर के एक ही साइड हो तो वो इलेक्ट्रॉन जुड़ जाते हैं, और अगर विपरीत दिशा में हो तो वो कट जाते हैं, है ना। तो हमें तो क्या करना है, हमको तो काटना है, तो काटने के लिए वो विपरीत दिशा में होने चाहिए, है ना। तो इलेक्ट्रॉन काटने के लिए समान भी होना ज़रूरी है। तो अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन समान है, ये दस इलेक्ट्रॉन है, ये भी दस इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या हुए, कट गए यहाँ पर। तो अब आप देखिए जो तीर के इधर हैं इनको एक साथ जोड़ दीजिए, और तीर के जो इधर हैं राइट साइड हैं उन्हें एक साथ जोड़ दीजिए, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं पाँच सी एल टू ये, एक सी एल टू ये कितना हो गया, छः सी एल टू हो गए, प्लस ट्वेल्व ओ एच ऋणायन, है ना। हमको इधर के एक साथ जोड़ने हैं, अब इधर के जोड़ लेते हैं। तो टेन सी एल ऋणायन है तो ये लगा दिया ऋणावेश, टू सी एल ओ थ्री है ना, ऋणायन है या ऋणावेश है, प्लस में है सिक्स एच टू ओ। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बारह है ऋणावेश, तो यहाँ पर कितना है दस और दो बारह, तो आवेश हमारा संतुलित है, आपको पता है। अब आप यहाँ पर देखिए छः दूनी बारह, सी एल के कितने हैं बारह, तो दस सी एल ये और दो सी एल ये कितने हो गए बारह। इस प्रकार से अब आप यहाँ पर देख रहे हैं जो ऑक्सीजन है वो कितने हैं बारह, इधर कितने हैं दो थे छः और छः बारह। अब हाइड्रोजन देखिए, हाइड्रोजन कितने हैं इधर बारह और इधर भी कितने हैं छः दूनी बारह। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि जो हमारी जो समीकरण है वो पूरी तरह से क्या हो गई है, संतुलित हो चुकी है। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की जो हमारी क्लास है वो समझ आई होगी। और एक बात कि मैं नेक्स्ट वीडियो और इसकी लेकर के आऊँगा जिसमें मैं आपको एक और समीकरण कराऊंगा क्षारीय माध्यम में ion electron vidhi के द्वारा संतुलित करना, जो कि इससे टफ समीकरण होगी। ये थोड़ा इजी समीकरण थी, इस बार जो मैं लेकर के आऊँगा वो टफ समीकरण लेकर के आऊँगा। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं हम एक और नई वीडियो में, तो तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप को मिलता रहे।